नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर mcxsuregain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में। हमारे प्लेटफॉर्म पे जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो कई बार कई ट्रेडर्स को प्रॉब्लम आती है सिंबल सिलेक्ट करने में। ऑप्शन ट्रेडिंग में वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि उन्हें सिंबल सिलेक्ट करने के लिए क्या-क्या चीज़ें मैंडेटरी लिखनी है और क्या-क्या चीज़ें नहीं लिखनी है। तो इस बारे में इसलिए हमने सोचा कि एक प्रॉपर वीडियो बना देते ताकि आपको ये चीज़ें आराम से पता चल जाए कि आपके ब्रोकर के हिसाब से आपको अगर ऑप्शन में ट्रेडिंग करनी है तो आपको क्या-क्या चीज़ें सिलेक्ट करनी है। इसके बारे में ये वीडियो रहेगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें प्रॉपरली समझ में आ पाएँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है वो इन्फॉर्मेशन आपको कहीं और नहीं मिलेगी और बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस होते हैं हमारे चैनल पे। तो चलिए अब बिना समय गवाए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं किस तरीके से आपको ऑप्शन के सिंबल्स लगाना है। तो सबसे पहले जो काम आपको करना है दोस्तों वो करना है Algo Crab के प्लेटफॉर्म पे जाना है और वहाँ पर अपना अकाउंट खोलना है। ठीक है, बहुत सारे लोगों के पास जिनके पास अपना अकाउंट हैं या जिन्होंने Algo Crab के सब्सक्रिप्शन लिए हुए हैं उनको किस तरीके से यूज़ करना है वो तो आगे हम बताएंगे जब लॉगिन के बाद प्रोसेस करेंगे। सबसे पहली चीज़ है अकाउंट खोलना। अकाउंट खोलने के बाद छः दिन का ट्रायल मिलता है और छः दिन के ट्रायल को यूज़ करके आप सारी चीज़ें सीख सकते हैं। वहाँ पर पेपर ट्रेडिंग का भी ऑप्शन है और रियल ट्रेडिंग का भी ऑप्शन है। तो जिस तरीके से भी आप करना चाहते हैं उस तरीके से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मैं बताता हूँ कि हमारा प्लेटफॉर्म जो है algo crab dot com, W W W dot algo crab dot com पे जाने के बाद आपको लॉगिन करना है। जब आपका अकाउंट खुल जाएगा तो लॉगिन करने के बाद आपको एक डैशबोर्ड दिखेगा। ठीक है, डैशबोर्ड दिखने से आपको डैशबोर्ड में जाना है और डैशबोर्ड में आपको लेफ़्ट साइड पे बहुत सारे नेविगेशन बार्स दिखेंगे और बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी जो जो ऑप्शन हैं हमारे। तो जिस ऑप्शन पे अभी आपको जाना है सबसे पहले वो है ऑथेंटिकेशन का। ऑथेंटिकेशन में जाने के बाद आप अपने ब्रोकर सेलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं कौन से ब्रोकर हैं आपके, कौन से ब्रोकर पे आपको Algo Trading करनी है। बारह से ज़्यादा अलग-अलग ब्रोकर्स वहाँ पर अवेलेबल हैं। एंजल है, ज़ीरोधा है, Alice ब्लू है, मास्टर ट्रस्ट है, फाइव पैसा है, फायर्स है, ट्रेड स्मार्ट है और ट्रस्ट लाइन है, जीबू है। इस तरीके से काफ़ी सारे ब्रोकर्स वहाँ पर अवेलेबल हैं, उनमें आप जाके ट्रेडिंग कर सकते हो। तो उसके बाद आपको जाना है वो है ऑप्शन ट्रेडिंग के टैब में। लेफ्ट साइड में ही आपको ऑप्शन ट्रेडिंग का एक टैब मिलेगा। तो जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग के टैब में आते हैं तो आपको सबसे पहला जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है ऑप्शन स्ट्रेटजीज़ का। ऑप्शन स्ट्रेटजीज़ के बाद दूसरा ऑप्शन है ऑप्शन ब्रिज MT4 का। ठीक है, दोनों के अलग-अलग काम है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। पहले सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ सिंबल कैसे क्रिएट करना है। तो सबसे पहले जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज पे क्लिक, जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है क्रिएट स्ट्रेटजी सिंबल। जब आप क्रिएट स्ट्रेटजी सिंबल करेंगे तो वहाँ पर सबसे पहले आपको जो ऑप्शन मिलेगा वो है स्ट्रेटजी सिलेक्ट करने का ऑप्शन कि कौन सी स्ट्रेटजी में आपको ट्रेड करना है। और उसके बाद दूसरा ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर सिंबल का ऑप्शन है। सिंबल का ऑप्शन मतलब कौन से सिंबल में आपको ट्रेड करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर सिंबल के नाम लिखे हुए हैं अलग-अलग।
जो जो सिंबल हैं जिनमें भी आपको ट्रेड करना है आप उनके हिसाब से यहाँ पे ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें ट्रेडिंग करने के लिए आप तो यहाँ पे आपको अलग अलग नाम मिल जाते हैं। बैंक निफ्टी में करना, बैंक निफ्टी सिलेक्ट करिए, यहाँ पर डेट का ऑप्शन आता है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखने वाली ये है कि अगर आपका अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में है, ठीक है, ये चीज़ बहुत ध्यान रखिएगा। अगर आपका एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट है तो आपको यहाँ पर डेट डालना अनिवार्य है, चाहे आप मंथली ऑप्शन में ट्रेड करो चाहे आप वीकली ऑप्शन में ट्रेड करो, ठीक है। अगर आप मंथली ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हैं तो भी आपको एक्सपायरी की जो डेट है, जैसे अभी 25 तारीख की डेट है, वो डेट यहाँ पर डालनी बहुत ज़रूरी। अगर आप वो डेट नहीं डालेंगे तो आपका ट्रेड नहीं होगा एंजल ब्रोकिंग में, चाहे आप वीकली ऑप्शन ट्रेड करो चाहे मंथली ऑप्शन ट्रेड करो। उसके अलावा जितने भी ब्रोकर्स हैं उनमें अगर आप वीकली ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको डेट डालना बहुत ज़रूरी है, और अगर आप मंथली ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं तो आपको डेट डालने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। लोग इसमें कई बार गड़बड़ कर देते हैं और फिर उसके बाद उनका ट्रेड नहीं होता कई कई दिन तक, फिर वो कहते हैं कि दो तीन दिन से हो गए ट्रेड नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगर आप इस तरीके से नहीं करोगे तो प्रॉब्लम आ सकती है, ट्रेड नहीं होगा कई बार, क्योंकि सिंबल्स मिसमैच हो जाएंगे। अब ये करने की हमें ज़रूरत इसलिए भी पड़ती है दोस्तों, यूँ तो हम सिंबल का नाम आपसे सर्च करवा के ले सकते हैं, लेकिन उसमें क्या दोस्तों प्रॉब्लम आएगा, उसमें प्रॉब्लम ये आएगा क्योंकि हमें करना है एटीएम यानी कि एट द मनी. अब क्या है कि रोज़ रोज़ सिंबल आपको चेंज करना पड़ेगा। अगर आपने वो उसमें नहीं लगाया, अगर आपने पर्टिकुलर सिंबल लिख दिया अठारह हज़ार की कॉल करनी है या सत्रह हज़ार की कॉल करनी है, तो जब सत्रह हज़ार की कॉल पे ही ट्रेड होगा आपका। लेकिन मान लो मार्केट का मूवमेंट ऊपर नीचे हो गया, मार्केट ऊपर नीचे भाग गई, तो अगर मान लो सत्रह हज़ार से सत्रह हज़ार पाँच सौ हो गई, तो सत्रह हज़ार पाँच सौ की कॉल या पुट उठाने के लिए हमने ये फॉर्मूला लगाया ताकि उसमें वो अपने आप से सिंबल बना ले और आपका ट्रेड कर दे। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ इसलिए हमने यहाँ पर इस तरीके के ऑप्शंस दिए हैं। तो आपको मेनली फिर दोबारा से मैं रिपीट करता हूँ, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर आपका एंजल ब्रोकिंग का अकाउंट है तो आपको मंथली कॉन्ट्रैक्ट में या वीकली कॉन्ट्रैक्ट में सब में डेट डालने की जरूरत है। अगर आपको वीकली ऑप्शन में ट्रेडिंग करना है तो आपको सब में ही डेट डालनी है, चाहे आप कोई भी ब्रोकर यूज़ करो। अगर आप मंथली ऑप्शन में ट्रेडिंग करेंगे तो आपको डेट डालने की जरूरत नहीं है, ठीक है, किसी भी ब्रोकर में एंजल को छोड़ के, ठीक है। तो ये मेन चीज़ थी। इससे इसमें आपने यहाँ पे डेट वगैरह कुछ भी सिलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि आपका ब्रोकर आपने जो भी देख लेना है किस तरीके से, उसके हिसाब से आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे मंथ का ऑप्शन है, यहाँ पे ईयर का ऑप्शन है, ये सब चीज़ें आप यहाँ से ध्यान दे सकते हैं। बाकी की चीज़ों के बारे में मैंने ऑलरेडी बहुत बार वीडियो में बताया हुआ है। एटीएम ओटीएम के बारे में एक चीज़ और इंपॉर्टेंट बता देता हूँ आपको कि अगर आप एटीएम या ओटीएम यूज़ करते हो, ठीक है, तो आपको गैप जो डालना है वो बहुत सोच समझ के डालना है। जैसे निफ्टी में अगर 50 का गैप है तो 50 ही डालना है, 50, 100, 150, 200 इस तरीके से डाल सकते हो। अगर निफ्टी में आपने 25 डाल दिया, 20 डाल दिया, तो फिर वो ट्रेड नहीं होगा, क्योंकि वो सिंबल जो बन के आएगा वो सिंबल का कोई कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्ट नहीं कर रहा होगा और उस वक्त ट्रेड नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है कि अगर आपको गैप डालना है तो गैप किस तरीके से डालना है। अगर गलत तरीके से गैप डाला तो फिर आपका ट्रेड होने से रुक जाएगा, ट्रेड जाएगा नहीं आगे, ठीक है, ध्यान रखना ये बात, ठीक है। और ये सब करने के लिए ये हो गया आपका।
Strategies का। अब स्ट्रेटजीज का काम क्या है, देखिए हमारे पास आठ अलग अलग स्ट्रेटजीज हैं, उनमें से कोई भी स्ट्रेटजी आप चूज कर सकते हो। जिस भी स्ट्रेटजी को आप चूज करोगे उस स्ट्रेटजी के सिंबल्स में उस उस स्ट्रेटजी के सिग्नल्स पे ट्रेड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। वहाँ पर कौन सी स्ट्रेटजी बेस्ट है, बेटर है, उसके लिए आपको वहाँ पर स्ट्रेटजीज के टैब में हीट मैप का टैब मिल जाएगा। हीट मैप के टैब में जाओ, वहाँ पर डेट सिलेक्ट करो किस रेंज से किस रेंज तक का चाहिए और स्ट्रेटजी सिलेक्ट करो, आपको डाटा निकल के आ जाएगा कौन सा सिंबल बढ़िया काम कर रहा है, वही सिंबल चूज करो। ध्यान रखो ऐसे कोई सिंबल चूज मत करो जिनमें एक्यूरेसी चालीस परसेंट या उससे कम आ रही हो, क्योंकि उसमें प्रॉफिट होने के बहुत कम चांसेस होते हैं। कई बार ट्रेडर क्या है कि अपने मनपसंद सिंबल लगा के ट्रेडिंग करना शुरू करते हैं, लेकिन हमारी स्ट्रेटजी में वहाँ उसके उस वो प्रॉफिटेबल नहीं होती। तो जब वो प्रॉफिटेबल नहीं होती ना तो फिर प्रॉब्लम आती है, अब आपको लॉस ही होगा, प्रॉफिट तो होगा नहीं अगर वहाँ पर एक्यूरेसी बढ़िया नहीं है तो। तो इसलिए आप सारी स्ट्रेटजीज में पूरा देखो पहले कि कौन से बढ़िया काम कर रही है, उस स्ट्रेटजी को चूज करो, उस स्ट्रेटजी का सिंबल लगाओ और उसमें ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। ऑप्शन Strategies में आठ अलग अलग Strategies हैं जैसा मैंने आपको बताया। उसके अलावा जो दूसरा ऑप्शन है ब्रिज वाला, ब्रिज वाले में क्या है कि लोगों के पास अपनी अपनी Strategies होती हैं, आपके पास भी होगी कोई अपनी स्ट्रेटजी, कोई आइडिया जिसको आप इंप्लीमेंट करवाना तो चाहते हो। तो अगर आप अपनी स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट कराना चाहते हो तो वो काम भी हम लोग करके देंगे, ठीक है। दो से तीन दिन का टाइम लगता है, कुछ एक नॉमिनल चार्जेस उसके लिए पे करने होते हैं वन टाइम स्ट्रेटजी डेवलपमेंट के लिए। उसके लिए आपको एक वन पेजर बनाना पड़ता है, एक एक डॉक्यूमेंटेशन बनाना पड़ता है कि आपकी बाई की कंडीशन क्या रहेंगी, सेल की कंडीशन क्या रहेंगी, स्टॉप लॉस टारगेट की कंडीशन क्या रहेंगी, वो बना के आप लिख के हमारी मेल है, एक मेल आईडी है development at seventicks dot com, आप उस पर भेज सकते हो। आप भेजोगे आपको उसके बारे में पता चल जाएगा कि कितनी कॉस्टिंग लगेगी उसकी और कितना टाइम लगेगा। वो अगर आप सुटेबल होते हो उस चीज़ से तो आप बनवा सकते हो और फिर उसके बाद आप ऑप्शंस, ऑप्शंस में या फ्यूचर्स में या कैश में किसी में भी आप काम कर सकते हो उस MT4 की स्ट्रेटजी के, यानी कि उस, आ, उस स्ट्रेटजी के साथ। और आप चाहें तो ट्रेडिंग व्यू पे बनवा सकते हैं, चाहे तो MT4 पे बनवा सकते हैं, चाहे तो एमई ब्रोकर पे बनवा सकते हैं, वो आपकी मर्जी आप किस पे बनवाना चाहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, happy trading.